एरिका फिनेंडिस ने अपने करियर को ले कर किया ये बड़ा खुला सा पर्मिशन लेना पसद नहीं करती हैं एक्ट्रेस कुछ रंग प्यार के ऐसे भी और कसोर्टी जिंदेगी जैसे बड़े शोज में नजर आ चुकी एरिका फिनेंडिस इन दिनो टेलिविशन से ब्रेक पर है एरिका फिनेंडिस कुछ हट कर और अलग करना चाहती हैं और इसके लिए उन्होंने इंतजार करने का फैसला किया है ऐसे में एरिका के फैंस को एक बड़ा शॉक तब लगा जब उन्होंने दुबई में सेटल होने का फैसला किया दुबई में सेटल हुई एक्ट्रेस अपने अपकमिंग प्रोजेक्स के लिए वही से इंडिया ट्रेवल करती है अपने लेटिस्ट इंटर्व्यू में इस बारे में बात चीत करते हुए एरिका ने बताया कि मैंने अपने लिए ये जिन्दिगी खुद चुनी है ये मेरे ही सारे डिसिजन्स है मुझे ये बिल्कुल पसंद नहीं की जो मैं करना चाहूं उसके बारे में पहले किसी से पर्मिशन लू मेरे पैरंस मेरे काम के बीच में कभी नहीं बोलते अगर मुझे किसी की मदद चाहिए भी है तो वो मेरे दोस्त है जिनसे मैं हमेशा वीडियो कॉल पर जुड़ी रहती हूँ इस बारे में बात करते हुए एरिका ने आगे कहा कि मेरी इस जर्नी में मैंने काफी कुछ सीखा है प्रफेशनल और पर्सनल जिन्दगी में मैंने काफी कुछ देखा है जिसने मुझे इंसान के तौर पर और आगे बढ़ना सिखाया है फाइनेंस और खुद से प्यार करना मैंने इसी बीच सीखा है एक दौर था जब मेरे लिए ये चीज़े कोई और एंडल करता था लेकिन मैं अब चीज़े खुद सीख रही हूँ नया देश, नया रेगुलेशन इन सभी ने मुझे एक नया प्रस्पेक्टिव दिया है हाल ही में एरिका एक शौट फिल्म दा हांटिंग में भी नजर आई थी जिसमें उनकी पर्फॉर्मेंस को काफी अप्रीशेट किया गया है फिल्हाल एरिका फिनेंडेस टेलेविशन और OTT पर अच्छे प्रोजेक्स की तलाश में है और वो जल्दी अपने फैंस को एक बड़ा सप्राइज दे सकती है